प्लूटो का नाम तो आपने सुना ही होगा. दरसल, साल 2006 से पहले, इसे सौ रमंडल के सभी ग्रहों में से सबसे छोटा ग्रह होने का दरजा प्राप्त था. लेकिन 2006 के बाद, इसे इस सूची से हटा दिया गया और इसे बौने ग्रहों की सूची में डाल दिया गया. प्लूटो ग्रह को यम ग्रह या ग्रह भी कहा जाता है. आज हम आपको इस ग्रह की वो अजीबो गरीब और रहस्यमय बातें बताने जा, रहे हैं, जिसे जानकर आप भी सोच में पढ़ जाएंगे. अठारह फरवरी 1930 को खगोल विज्ञानी क्लीड डब्ल्यू. टॉमबॉग ने प्लूटो को गलती से खोज लिया था. असल में वह प्लैनेट एक्स नामक एक अज्यात ग्रह की तलाश कर रहे थे, जो यूरेनस, अरुन ग्रह और नैपच्यून, वरुन ग्रह की कक्षाओं में गड़बड़ी पैदा कर रहा था. प्लूटो ग्रह का नाम ऑंक्स फोर्ड स्कूल, ओफ लंदन में पारने वाली एक ग्यारवी कक्षा की छात्रा वेनेशिया बर्ने ने रखा था. इस बच्ची का कहना था कि रोम में अंधेरे के देवता को प्लूटो कहा जाता है, और इस ग्रह पर भी लगभग हमेशा अंधेरा ही रहता है, इसलिए इसका नाम प्लूटो रखा जाए. प्लूटो को सूर्य का एक चक्कर लगाने में 248 साल लग जाते हैं. यहां एक दिन प्रिथ्वी के मुकाबले 6.4 दिन का होता है, यानि इस ग्रह का 24 घंटा लग भग 135 घंटे के बराबर होता है. वैज्यानिकों के मुताबिक प्लूटो ग्रह पर बर्फ के रूप में मौजूद है, और इस पानी की मात्रा प्रिथ्वी के सभी महासागरों में आरक्षित पानी से लगभग 3 घंटे लगते हैं, जबकि सूरज की रौष्णी को प्रिथ्वी तक पहुँचने में 8 मिनट और 20 सेकेंड लगते हैं. वैज्यानिकों का मानना है कि प्लूटो ग्रह पर जीवन का अस्तित्व संभव नहीं है, क्योंकि यहाँ गर्मी बेहद की कम है. इसकी सतह का तापमान अमूमन माइनस 233 से माइनस 233 डिग्री सेल्सियस बना रहता है, जो किसी भी इंसान को पल भर में जमा दे. प्लूटो का नाम तो आपने सुना ही होगा. दरसल साल 2006 से पहले इसे सौ रमंडल के सभी ग्रहों में से सबसे छोटा ग्रह होने का दरजा प्राप्त था, लेकिन 2006 के बाद इसे इस सूची से हटा दिया गया और इसे बौने ग्रहों की सूची में डाल दिया गया. प्लूटो ग्रह को यम ग्रह या ग्रह भी कहा जाता है आज हम आपको इस ग्रह की वो अजीबो गरीब और रहस से मैं बातें बताने जा रहे हैं जिसे जानकर आप भी सोच में पढ़ जाएंगे 18 फरवरी 1930 को खगोल विज्ञानी क्लीड डब्ल्यू टॉमबॉग ने प्लूटो को गलती से खोज लिया था असल में वह प्लैनेट एक्स नामक एक अग्यात ग्रह की तलाश कर रहे थे जो यूरेनस अरुन ग्रह और नैपच्यून वरुन ग्रह की कक्षाओं में गड़बड़ी पैदा कर रहा था प्लूटो ग्रह का नाम ओंक्स फोर्ड स्कूल ओफ लंदन में पारने वाली एक ग्यारवी कक्षा की छात्रा वेनेशिया बर्ने ने रखा था इस बच्ची का कहना था कि रोम में अंधेरे के देवता को प्लूटो कहा जाता है और इस ग्रह पर भी लगभग हमेशा अंधेरा ही रहता है इसलिए इसका नाम प्लूटो रखा जाए प्लूटो को सूर्य का एक चक्कर लगाने में 248 साल लग जाते हैं यहां एक दिन प्रित्वी के मुकाबले 6.4 दिन का होता है यानि इस ग्रह का 24 घंटा लग भग 135 घंटे के बराबर होता है वैज्यानिकों के मुताबिक प्लूटो ग्रह पर बर्फ के रूप में मौजूद है और इस पानी की मात्रा प्रित्वी के सभी महा सागरों में आरक्षित पानी से लग भग 3 गुना अधिक है इसके अलावा कहा जाता है कि इसकी सतह पर बड़े बड़े गड़े भी है प्लूटो और सूर्य के बीच बहुत अधिक दूरी होने के कारण सूर्य की रौशनी को प्लूटो ग्रह तक पहुँचने में लग भग 5 घंटे लगते हैं जबकि सूर्य की रौशनी को प्रिथवी तक पहुचने में 8 मिनट और 20 सेकेंड लगते हैं वैज्यानिकों का मानना है कि प्लूटो ग्रह पर जीवन का अस्तित्व संभव नहीं है क्योंकि यहां गर्मी बेहद की कम है इसकी सतह का तापमान अमूमन माइनस 233 से माइनस 233 डिगरी सेलसियस बना रहता है जो किसी भी इंसान को पल भर में जमा दे